हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में भी बहुत अपडेट पूछ रहे थे कि चौंसठवीं BPSC प्री जो पटना हाईकोर्ट में चल रहा है उसका क्या ताज़ा अपडेट है। तो ताज़ा अपडेट यही है कि चौंसठवीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा के इस मामले में पटना हाईकोर्ट में आज पाँच जुलाई को सुनवाई पूरी हो गई है। सोमवार आठ जुलाई को आएगा फैसला। तो बहुत बड़ा दिन है जो कि आज का दिन रहा, क्योंकि कल है जो कि छः प्रश्नों पर हुआ था, तो आज है जो कि पूरी बहस है जो कि हो गई है। अब कोई भी सुनवाई नहीं होगी, सीधे है जो कि सोमवार को फैसला आएगा। तो निश्चित रूप से चौंसठवीं BPSC जो मेंस देने वाले अभ्यर्थी हैं उनके लिए ऊहापोह है। और बीपीएससी है जो कि निश्चित रूप से एडमिट कार्ड है जो कि जारी कर देगा, क्योंकि वेट नहीं करेगा कि रोक लगे, क्योंकि जब तक रोक नहीं लगे तब तक बीपीएससी एडमिट कार्ड निकाल सकता है। तो उम्मीद है कि अगर आने का एडमिट कार्ड रहेगा तो आज आ जाएगा, नहीं तो फिर सोमवार के फैसले के बाद आएगा। तो दो ही चीज़ें हैं कि या तो आज नहीं तो कल निश्चित रूप से एडमिट कार्ड आएगा, नहीं तो सोमवार के बाद जब फैसला आ जाएगा, रोक लगेगी या नहीं लगेगी तभी एडमिट कार्ड आएगा। जहाँ तक बात है कि संभावना, तो, तो दोनों पक्षों के वकील ने काफ़ी है जो कि बहस किया और इधर के पक्ष के वकील ने भी काफ़ी मतलब मुद्दे उठाए। लेकिन बात यही है कि क्या आ, सेटिंग अगर ज़बरदस्त होगी, क्योंकि ललित किशोर जैसा बता रहे थे कि कि जो विशेषज्ञ हैं वो काफ़ी सही हैं और उनका जवाब एकदम बहुत अच्छे एक्सपर्ट हैं, वो अपना पक्ष रखे। लेकिन इधर के जो अभ्यर्थियों के वकील थे उन्होंने भी पूरा है जो कि हर क्वेश्चन पर है जो कि उत्तर देने की कोशिश की, जो अच्छी खबर है। जहाँ तक बात है कि अगर बहस का जो पूरा नतीजा देखा जाए तो आ, कहा जाए तो सकता है कि पूरी तरह अभ्यर्थियों के पक्ष में होगा। लेकिन जो दो तीन बीपीएससी और जो सेटिंग चल रही है बीपीएससी वर्सेस कोर्ट का, तो उसके अनुसार उम्मीद थोड़ी कम है। लेकिन अगर जिस तरह बहस हुई है और सुनवाई हुई है उसके अनुसार निश्चित रूप से अभ्यर्थियों की जीत होगी और चौंसठवीं बीपीएससी मेंस का एक्स्ट्रा रिजल्ट निकलेगा, क्योंकि कल ही उन्होंने कहा था कि एक भी प्रश्न अगर गलत निकला तो मैं एक्स्ट्रा रिजल्ट दूंगा। तो निश्चित रूप से अगर सेटिंग किसी कारणवश नहीं होती है तो निश्चित रूप से एक्स्ट्रा रिजल्ट। और जहाँ तक संभावना है कि कितनी परसेंटेज है जो कि चांस है, तो निश्चित रूप से आज की बहस से लगता है कि सेवेंटी थर्टी ही है। सेवेंटी मतलब हो गया कि अभ्यर्थियों के पक्ष में और थर्टी बीपीएससी के पक्ष में, अगर पुराने रिकॉर्ड को ना देखा जाए तो। तो निश्चित रूप से ये अच्छी खबर है चौंसठवीं बीपीएससी। और जहाँ तक मेंस वाले देने वाले की वो क्या करें, तो वो बिल्कुल अभी ना सोचे कि होगी नहीं होगी, वो पूरी तरह मान कर चले कि बारह जुलाई, हालांकि ये आसान नहीं है क्योंकि कंसंट्रेशन सारे लोग हैं जो कि पढ़ाई छोड़कर इसी पर होगी नहीं हो, क्योंकि कितने लोग होटल ले लिए हैं तो कितने लोगों ने टिकट कटाया है, कितने लोगों ने ईएल छुट्टी ले ली है, तो निश्चित रूप से काफ़ी उनके लिए भी आसान नहीं है। और इस दुविधा में क्योंकि कोर्ट के लिए लतीफ़ी के कारण मेंस वाले भी और जो चौंसठवीं के प्री वाले दोनों बहुत प्रीस वाले तो पूरी परेशान थे, लेकिन मेंस वालों के लिए भी अच्छी खबर नहीं है क्योंकि डिले हो रहा है। अगर पहले ही फैसला आता होगी, हंड्रेड परसेंट होगी तो निश्चिंत रहते, लेकिन अभी भी अधर में लटका हुआ है। तो निश्चित रूप से अगर परसेंटेज की कहा जाए, सेवेंटी परसेंट अभ्यर्थियों के पक्ष में और तीस परसेंट बीपीएससी के पक्ष में। और पूरे प्रश्नों पर है जो कि जोरदार भर बहस चली और लंबी बहस चली, क्योंकि आपने देखा होगा कि साढ़े बारह बजे तक सुनवाई थी, उसके बाद लंच के बाद भी चली है और एक केस की नहीं और भी केस थी उसकी भी सुनवाई चली। तो निश्चित रूप से यही आज का अपडेट है। तो आठ तारीख को आपको, जुलाई को आपको इंतज़ार करना पड़ेगा और उसी दिन है जो कि फाइनली है जो कि फैसला आएगा और उस दिन का इंतज़ार करना होगा कि क्या ये परीक्षा होगी मेंस की या नहीं। पहले रोक लगेगी, उसके बाद है जो कि आंसर है जो कि सुधारने के लिए कहा जाएगा और उसके बाद रिजल्ट आएगा। तो देखना है, आठ जुलाई का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।